भारतीय इतिहास में अपार ऐतिहासिक काल से ढेर सारी सभ्यताओं, संस्कृतियों और धर्मों की अनुकरण योग्य कथाएं शामिल हैं। यह विश्व इतिहास की सबसे पुरानी सभ्यताओं में से एक है, जिसने विश्वमंच पर बहुत लंबे समय तक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है और आज भी निभा रही है। भारतीय इतिहास को एक ही वीडियो में एकत्र करना संभव नहीं है। इसे गहराई से समझने के लिए उसे विचारशील तरीके से अध्ययन करना होगा। हमें गुफा चित्रों और पत्थर उपकरणों के आधार पर यह जानकारी मिलती है कि भारत में मानव गतिविधियों के मौजूदा होने के प्रमाण लगभग चार लाख ईस्वी सन से पहले पाए गए हैं। हालांकि विस्तृत आधिकारिक रिकॉर्ड नहीं है, लेकिन हम यह जानते हैं कि भूमि के ऊपर स्थापित सभ्यताओं में सबसे प्राचीन लोग हड़प्पा के थे, जो संभवतः कुछ हजार वर्षों से पहले मौजूद थे। सिंधु नदी के किनारे स्थित हड़प्पा सभ्यता के पास अपनी लिपि, संपन्न सामाजिक और व्यापारिक ढांचे और शहरी वास्तुकला थी। हमें मालूम नहीं कि यह सभ्यता लगभग 1500 ईसा पूर्व क्यों समाप्त हुई, किंतु कुछ विचारकों का मानना है कि इसे पश्चिमी और मध्य एशिया के आक्रामकों या सामान्य प्राकृतिक आपदाओं जैसे बाढ़ के प्रकोप के कारण समाप्त कर दिया गया हो सकता है। अगली सभ्यता जिसने अपना प्रभाव छोड़ा वह वैदिक आर्य थे। यह प्रवासी लोग थे जो संस्कृत के प्रारंभिक रूप को बोलते थे और उनकी पहचान के साथ उनके प्रबंधन से काफी जुड़े हुए थे। वैदिक लोग चार पवित्र ग्रंथों या वेदों के नाम से जाने जाते थे, जो इस सभ्यता की जीवन और आस्थाओं की झलक देते थे। इसे हिंदू हिंदीवासी लिपिया की सबसे पुरानी मानी जाती है। यह माना जाता है कि वैदिक सभ्यता ने लगभग 1000 ईसा पूर्व भारत के एक बड़े भाग में अपनी संस्कृति फैलाई थी। वैदिक आर्य ने दार्शनिक मान्यताओं के साथ भारत में अपनी उपस्थिति बढ़ाई। ये धारणाएं संगठन के प्रतीक थे, जिसमें खुशी और मोक्ष को नैतिकता और नैतिकता के साथ प्राप्त किया जाता है और प्रत्येक व्यक्ति की जीवन के मार्ग को उनकी वास्तविक स्थिति पर आधारित किया जाता है। धार्मिकता और साधुता को हमेशा उच्च स्थान दिया जाता है। वैदिक आर्यों ने उनकी सामाजिक व्यवस्था को भी बढ़ाया, जो आमतौर पर तीन तबकों में विभाजित थी: ब्राह्मण, पुजारी, क्षत्रिय, युद्धक और वैश्य, सामान्य मनुष्य। शताब्दी के बाद आर्यों ने अपनी जनजातीय बस्तियों को भारत भर में बढ़ाया, जबकि उनकी संस्कृति और व्यापार विकसित और प्रगति कर रही थी। सोलह अलग-अलग बस्तियों या राज्यों की एक कड़ी पूरे उत्तरी भारत में फैल गई, जिसमें गांधार, कौशल, कुरुई और मगध शामिल थे।
चतुर्थ शताब्दी ईसा पूर्व में चंद्रगुप्त मौर्य की शासनकाल के दौरान आणविक विस्तार ने शुरू किया और यह नेता ने अपने अखंड एकत्व पर नियंत्रण प्राप्त किया और मौर्य साम्राज्य को स्थापित करने पर काम किया। इसे प्रथम भारतीय शाही शक्ति कहा जाता है। मौर्य साम्राज्य ने अपनी राजधानी के रूप में हल्ले पटना में पाटलिपुत्र को स्थापित किया और यहाँ उत्कृष्ट मंदिरों, पुस्तकालयों, महलों और एक विश्वविद्यालय का निर्माण किया। इस साम्राज्य की व्यापारिक सफलता उल्लेखनीय थी और इसने एक प्रभावशाली सरकारी प्रणाली और एक दृढ़ सेना को बनाए रखा। अशोक साम्राज्य के तीसरे सम्राट के समय हुए नवनिर्मित बौद्ध आस्थाओं के कारण वे कलिंग के खिलाफ क्रूर लड़ाई के बाद अहिंसा का पाठ पढ़ने लगे थे। सिद्धार्थ गौतम बुद्ध का जन्म 560 ईसा पूर्व में हुआ था और सम्राट अशोक के उनके द्वारा स्थापित धार्मिक प्रणाली का भारत भर में प्रसार हो रहा था, शायद उनकी हिंसा में हिस्सा लेने की अनिच्छा के कारण। मौर्य साम्राज्य नकारे जाने की नीति सेकंडवीं शताब्दी ईसा पूर्व को समाप्त हो गई। मौर्यवंश की आखिरी कड़ी बृहद्रथ उसके सेनापति ने उसे मार दिया, जिसने बाद में एक सौ पचासी ईसा पूर्व में शुंग राजवंश की स्थापना की। बृहद्रथ के हत्यारे पुष्यमित्र के बारे में बौद्ध धर्म के प्रति अत्याचार करने की अफवाह थी, लेकिन उसके शासनकाल में बौद्ध धर्म में कोई कमी नहीं आई थी। अक्सर अन्य राज्यों के विस्ताराधीन शक्तियों के विरुद्ध पुष्यमित्र ने अपने इलाके पर जोररवाई का काबिज होने का प्रयास किया। फिर भी राजवंश में महत्व उसकी मृत्यु बाद में कम हो गया और यह अस्पष्ट है कि उन्होंने कुछ उल्लेखनीय सफलता हासिल की थी या नहीं। उनका शासन केवल एक थोड़ी देर के लिए ही था। इस दौरान भारत विभिन्न शक्तियों द्वारा आक्रमित हुआ, जिसमें कुषाण साम्राज्य भी शामिल था, जिन्होंने चीन, फारस और रोम के साथ व्यापार संबंध स्थापित किए थे। उन्होंने सिल्क रोड का उपयोग किया था। पहली शताब्दी ईस्वी में एक कुषाण शासक कनिष्का ने बौद्ध धर्म अपनाया और इसके प्रसार में सहयोग किया। में कुषाण साम्राज्य ने शक युग की शुरुआत की। उनसे दक्षिण में विभिन्न राज्य एक दूसरे में वर्चस्व के लिए संघर्ष कर रहे थे। सातवाहन, चेरा, चोल और पांड्या राज्य विशेषज्ञता से दक्षिण में महत्वपूर्ण थे, जबकि उत्तर में गुप्त साम्राज्य ने उत्कृष्टता की सूची शास्त्रीय युग में शीर्ष पर था। गुप्त साम्राज्य ने उत्तर भारत को अपने नियंत्रण में एकीकृत किया, जिसे अक्सर उत्तर भारत के स्वर्ण युग के रूप में स्थापित किया जाता है। उनके राज्यकाल में संस्थाएँ और कला का उच्चतम स्तर प्राप्त किया गया था। साम्राज्य के शासकों ने युद्ध और अन्य सैन्य अभियानों के माध्यम से अपने क्षेत्र का विस्तार करने के साथ-साथ आदेश और व्यवस्थापन में प्रगति की।
हालांकि गुप्त साम्राज्य ने शताब्दियों तक निरंतर सफलता हासिली, पांचवीं और छठी शताब्दी के बीच उनके पतन की ओर इशारा किया। हूणों ने क्षेत्र पर अपना कब्जा बनाया और पारंपरिक साम्राज्य के पदाव को खत्म कर दिया। धार्मिक विकास, खासकर बौद्ध धर्म और जो बाद में हिंदू धर्म बन गया, ने शताब्दी के अंतिम समय तक खेतियान और प्रभुत्व विरोधी विद्रोह का जीवन तालिका पर उठाया। इस्लाम के प्रस्थान ने भारतीय सभ्यता में महत्वपूर्ण परिवर्तन लाया। मुसलमानों ने युद्ध के द्वारा भारत प्रवेश करना शुरू किया। मृत्यु के शताब्दी बाद एक श्रृंखला की मुस्लिम सुल्तानों ने भारत में अभियान शुरू किरदारों के नेता के रूप में शुरू किया, सिंध, माल्टान और समनाथ में जमीन विभाजित किया। हिंदू मंदिरों के विनाश और स्थानीय राज्यों की पराजय इस आक्रमण के केंद्रीय प्रतीक्षाएं थी। हालांकि मुस्लिम सरदारों की सैन्य अभियान के खिलाफ राजपूत सुल्तानों की ताकत सबसे मजबूत थी। हालांकि एक हजार एक सौ बानवे में मोहम्मद गोरी और उसकी सेना ने उन्हें परास्त कर दिया। जैसे जैसे इस्लाम ने अपने पलवे पसारे, तेरहवीं शताब्दी के आरंभ होने तक बौद्ध धर्म और अन्य पुरातन धर्मों का अवसान हो गया। इसके बाद दिल्ली सल्तनत भारतीय प्रभुत्व का एक नया युग प्रारंभ करने में सफल हुई। दिल्ली सल्तनत की स्थापना कुतुबुद्दीन ऐबक ने की थी। गुलाम वंश अधिकांश एक हजार दो सौ नब्बे तक राज्य बरबस्त रखी, जब तक जलालुद्दीन खिलजी ने केंद्रीय सत्ता संभाली। खिलजी परिवार ने एक सदी के बारे में राजा बनाए रखा, तब तक तुगलक वंश ने एक हजार तीन सौ बीस में सत्ता को अपने हाथों में ले लिया। तुगलक वंश ने तकनीकी तौर पर एक हजार चार सौ बारह तक सत्ता संभाली, लेकिन तैमूर लैंग के आक्रमण के बाद स्थिति बिगड़ी। सैयद वंश ने एक हजार चार सौ चौदह में सत्ता ली, एक चुनौतीपूर्ण कार्यकाल के दौरान जो लगभग सैंतीस वर्ष चला। वंश के पतन के पश्चात खुली गद्दी स्वागत किया और लोदी वंश ने केंद्रीय नीति को संभाल लिया। नया वंश तब तक चला जब तक केबुल के नेता बाबर ने एक हजार पाँच सौ छब्बीस में इब्राहिम खान लोदी को मारकर शासन सौंपा। इसके बाद दिल्ली सल्तनत का ही लिप्तांत हुआ। अब जब लोदी वंश की सत्ता बेदाग थी, बाबर ने मुगल वंश की स्थापना की, जो इतिहास के प्रमुख वंशों में से एक बनकर रह गया। तुर्की मंगोल वंशवाद ने दो शताब्दियों से अधिक भारत की महत्वाकांक्षी जमीनों को शासन किया, जिसमें महान ताजमहल जैसे प्रमुख सांस्कृतिक और निर्माण उपलब्धियां शामिल थी।
भारत 1947 में 14 अगस्त से 15 अगस्त को स्वतंत्र राष्ट्र बन गया। 18वीं शताब्दी के आरंभ में मुगल साम्राज्य के अवंती ने प्रारंभ होते हुए एक के उपरांत एक क्रांति ने शक्ति की मूल बुनियाद का अस्थिरता शुरू कर दिया। मराठाओं और ब्रिटिश के धमकानों के अलावा ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का पहले ही इस संगठन में उपस्थिति काफी समय तक रही। मुगलों के पतन के कुछ समय बाद ब्रिटिश के साथ स्थिति की बिगड़ोतरी शुरू हुई। एक हज़ार आठ सौ सत्तावन में ईस्ट इंडिया कंपनी का भारत पर नियंत्रण तेजी से बढ़ा और स्थानीय वासियों को इसका कोई हक नहीं मिला। भारतीय सैनिकों ने मेरठ में एक सामान्य विद्रोह का आगाज किया, जो एक व्यापक विप्लव में त्वरित रूप से परिवर्तित हुआ और एक हज़ार आठ सौ सत्तावन के भारतीय विद्रोह के रूप में जानकारी मिली। यह भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के रूप में पहचाना गया और हालाँकि अंग्रेजों ने कुछ महीनों में ही विप्लव का समाधान करने में सफलता प्राप्त की, लेकिन इसका निरंतरतापूर्वक स्थायी प्रभाव रहा। एक नवंबर अठारह सौ अट्ठावन में विद्रोह के जवाब स्वरूप ब्रिटिश रानी विक्टोरिया ने प्रकट किया कि भारत पर ब्रिटिश राज्य का शासन होगा। उस समय से लोगों ने अपने देश पर ब्रिटिश वर्चस्व के प्रति अपनी अस्वीकृति और रोष बनाए रखा और राष्ट्रीय विचारधारा और एक शांतिपूर्ण आंदोलन की यात्रा ने फिर से शुरू हुई। स्वतंत्रता के प्रति क्रांतिकारी कदम का उद्घोषणा महात्मा गांधी और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने पहली विश्व युद्ध के उपरांत असहयोग आंदोलन का स्थापन करके ब्रिटिश सरकार से सहयोग स्थगित करने का घोषणा किया। जब इस योजना से सामर्थ्य नहीं मिला तो गांधी ने इसे स्वीकार किया। उन्नीस सौ उनतीस की दिसंबर में एक नई योजना के रूप में सविनय अवज्ञा आंदोलन का निर्माण, भारतीय स्वतंत्रता दिवस की घोषणा और ब्रिटिश सरकार के किसी भी आदेश की बॉयकॉट से बना था था गांधी जी की योजना नाकामयाब रही और इस बार उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया, जबकि अनेकों अन्य विद्रोहियों की हत्या कर दी गई। फिर भी अवश्य अंत में नवंबर 1930 में शुरू हुए गोलमेज सम्मेलन में अंग्रेजों को शामिल करने की आवश्यकता पड़ी, जिसमें गांधी ने भाग लिया। सम्मेलनों ने एक और नाकामयाबी को मार्क किया और सविनय अवज्ञा ने गांधी को अगले प्रयास की पुरानी योजना भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत द्वारा पुनरारंभ करने का आदेश दिया। फिर से कोई विशेष प्रगति नहीं हुई। द्वितीय विश्व युद्ध में नई समस्याएँ उत्पन्न हुई क्योंकि भारत को अंग्रेजों द्वारा युद्ध के लिए जबरदस्ती करने का सामना करना पड़ा, लेकिन युद्ध के कपाट ढलने पर एक नवीन श्रमिक पार्टी ने भारतीय सत्तासीन हो गई और उन्होंने स्वतंत्रता संग्राम के प्रति सहानुभूति प्रदर्शित करने लगी। अंततः।